Hey guys, welcome back to the channel. Uh, Merry Christmas and a very very happy new year to all of you. तो 2022 साल आने वाला है तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ अपनी बातें शेयर करूँ। काफ़ी टाइम से बल्कि कई दिनों से जब हम new year आने वाला है तो नया साल के ऊपर resolution बनाने के सोचते हैं कि कुछ ना कुछ ऐसा resolution लेंगे जो हम उसको पूरा करेंगे। लेकिन होता क्या है कि कई बार हम वही resolution ले लेते हैं जो कि हम पिछले सालों से लेते आए हैं। तो इसी पर मेरे मन में कुछ विचार थे जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो शुरू करते हैं ये वीडियो। इससे पहले अगर आप लोग नई हैं इस चैनल पर आ, तो आप इस चैनल पर जाकर कंटेंट विजिट कर सकते हैं और आपको पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और ये आप मेरे लिए एक new year का गिफ्ट भी समझ सकते हैं। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को अंत में प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो साल 2020 और साल 2021 कुछ ऐसा गुजरा जैसा कि किसी ने सोचा भी नहीं था। कोविड हमें देखने को मिला, पहली बार हमने ये टर्म सुनी, ना सिर्फ कोविड 19 उसके साथ साथ डेल्टा, आज हम ओमिक्रॉन पर हैं। इसके अलावा हमने और भी बहुत सारी टर्म्स ऐसी सुनी जो शायद हमने पहले नहीं सुनी। लॉकडाउन, क्वारंटीन, ऐसी ऐसी चीजें हमने इन दो सालों में सुनी हैं। तो एक ऐसी चीज जो ना भूली जा सकती है क्योंकि दुनिया भर में कोविड वायरस के मामले देखे गए और बहुत उथला पुथली भी हुई, लोगों की जिंदगी में कई बदलाव देखने को मिले। किसी की प्लानिंग खत्म हो गई तो किसी की उम्मीदें धरी रह गई, किसी ने अपनों को खोया है तो किसी ने दिन रात मेहनत करके दूसरों को बचाया भी है। कुछ लोगों की नौकरी इस टाइम पे चली गई तो कुछ लोगों का ने नया बिजनेस भी सेटअप किया है। कुछ लोगों के लिए ये अपॉर्चुनिटी थी तो कुछ लोगों के लिए ये बहुत ही बुरा टाइम था। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बच्चे अनाथ हो गए, कुछ लोग ऐसे भी हैं, बहुत सारी चीजें हुई इस टाइम पे मिला के, कुल मिला के अगर हम बात करें। लेकिन ये ऐसा साल भी है जिसने हमें कुछ ना कुछ नया भी सिखाया। इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, प्लानिंग होनी चाहिए, जो काफी टाइम से लोग कहते आए हैं, हमारे मम्मी पापा दादा दादी हमेशा बोलते हैं फाइनेंशियल प्लानिंग जरूरी है। इस टाइम पे हमने ये सीखी भी। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं नए साल की। नया साल आ रहा है 2022। दिन बदली, रात बदले, मौसम बदले, तारीखें बदली और देखते देखते नया साल आ गया है। और बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो 2020 और 2021 दो साल से घरों में ही बंद हैं। तो एक बार फिर से नया साल है, अपने स्वागत कर रहा है, अपनी बाहें फैला के तैयार खड़ा है। एक नया सवेरा, एक नई उमंग, नई खुशियां पाने के लिए और बांटने की तैयारी में है नई खुशियों को। तो ये नया साल डिपेंड करता है कि हम इस साल को किस तरीके से लेते हैं।
तो जब भी नया साल होता है तो एक ट्रेंड सा बन गया है new year resolution. हमें कुछ ना कुछ resolution लेना है अपने लिए। नए साल की शुरुआत होती है खुद से नए वादे करने से, नए नए संकल्प लेने से, वादा खुद को बदलने का, खुद में कोई ना कोई चेंज लाने का, खुद के लिए कोई नई आदत अपनाने का, बुरी आदतों को छोड़ने का, परिवार को समय देने का, फैमिली को समय देने का, अपने लव्ड वंस के साथ रिलेशनशिप में टाइम देने का, झूठ ना बोलने का संकल्प, स्मोकिंग छोड़ने का संकल्प, बहुत सारी चीजें हम सोचते हैं new year पे एज ए resolution. कुछ मोटिवेशनल कोट्स करते हैं और उसके बाद देखेंगे कि क्या-क्या resolution है जो हम बनाते हैं नए साल को लेकर। तो don't make resolutions without an action plan. The secret to success is right in your hands. इसका मतलब है, ये जे एलन शॉ ने कहा है कि कोई भी जो आप resolution है वो आपके एक्शन प्लान के बिना नहीं बनाना चाहिए। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं मुझे वेट कम करना है या मुझे हेल्दी डाइट खानी है, क्या आपने उसके लिए कोई एक्शन प्लान बनाया है? क्या-क्या चीजें होंगी उसके लिए, कैसे आप करने वाले हैं, आपने उस गोल को ब्रेक किया है, किस तरीके से आप उसको अचीव करेंगे? तो एक्शन प्लान किसी भी resolution के लिए जरूरी है। सिगरेट जो सक्सेस का है वो कोई और नहीं बल्कि आपके खुद के हाथों में है। नया साल 365 दिन का होता है और पहला दिन ठीक उसी तरीके से होता है। जब आप कोई नई नोटबुक लेते हैं ना, तो हमेशा फर्स्ट पेज की शुरुआत बहुत ही अच्छे तरीके से करते हैं। आप उस पर अगर आपको नाम लिखने का शौक है अपना, तो नाम बहुत ही अच्छे तरीके से लिखते हैं। लिखाई जितनी बेस्ट हो सकती है उतनी बेस्ट आप देने की उसमें कोशिश करते हैं, राइट। वहीं पे अगर आप धार्मिक है तो कुछ लोग ओम जय माता दी ये सब भी लिखते हैं। तो जब हम नई बुक खरीदते हैं तो फर्स्ट पेज पे हम इतना अच्छे से उसको डेकोरेट करते हैं कि अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं। वो एक नई डायरी, वो एक नई नोटबुक हमारे लिए बहुत अहम होती है। तो इसी तरीके से आप लोगों के लिए ये नया साल भी उतना ही अहम होना चाहिए। अपनी जो पॉजिटिविटी है, अपनी जो मोटिवेशन है उसको इकट्ठा करो और इस नए साल के लिए एक बार फिर से तैयार हो जाओ, जैसे कि हम इस कोविड टाइम से पहले होते थे। What the new year brings to you will depend a great deal on what you bring to the new year. नया साल आपके लिए क्या लेकर आ रहा है, ये सारी चीजें डिपेंड करती हैं कि आप नए साल में क्या लेकर जा रहे हैं, आप नए साल को क्या दे रहे हैं, अपना हंड्रेड परसेंट देने वाले हैं या फिर आपके resolution थर्टी फर्स्ट नाइट की पार्टी के बाद फर्स्ट दिन ही ढीले पड़ जाएंगे। तो ये डिपेंड करता है आप पर। Although no one can go back and make a brand new start, anyone can start from now and make a brand ending. कोई भी जो है पीछे जाकर तो हम अपनी चीजें ठीक नहीं कर सकते, लेकिन इतना तो हम कर सकते हैं कि पीछे जाने की बजाय अभी से शुरुआत कर सकते हैं और जो एंडिंग होगी वो बहुत ही अच्छी होगी। ठीक है, तो नया साल आ रहा है, resolution बनाओ, रेजोल्यूट हो और देखो खुद को कि क्या अलग आप करने वाले हो।
I would love to hear your new resolution. अगर आप अपने new year resolution हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। I would like to love it read. आपको पता है 37% लोग क्या resolution लेते हैं कि इस साल से हम हेल्दी खाएंगे। 37% ही लोग हैं जो बोलते हैं कि हम ज्यादा एक्सरसाइज करेंगे। 37% लोग वो भी हैं जो बोलते हैं सेव करेंगे मनी या फिर और ज्यादा मनी। ये ग्रुप में अगर माने कि 100 100 में से 37 यही बोलते हैं, तो में से 37 ये बोलते हैं। अब आप बोलोगे 30 33 ज्यादा और, लेकिन ये एक रेशो हम बता रहे हैं अलग अलग ग्रुप के लोग उसका। कुछ लोग सेल्फ केयर पर फोकस करना चाहते हैं new year पे, तो कुछ लोग कोई ना कोई बुक पढ़ना चाहते हैं new year पे, कोई ना कोई new year पे नई स्किल सीखने का resolution लेता है, तो कोई नए फ्रेंड्स बनाने का, कोई जॉब ढूंढने का या नई जॉब करने का या कोई बिजनेस करने का, कोई नई हॉबी बनाने का, तो कोई स्मोकिंग कल से बंद करने का, बाहर का खाना बंद करने का, सोशल मीडिया पर टाइम नहीं बर्बाद करना है, राइट? ये भी तो resolution आप लेते हैं। सुबह जल्दी उठना है, अलार्म को स्नूज नहीं करना है, अलार्म को बंद करके उठ जाना है। आप मल्टीपल अलार्म्स नहीं लगा रहे हैं, अपने गुस्से पर कंट्रोल करना है, खुद के लिए समय निकालना है, फालतू के कामों में अपना समय वेस्ट नहीं करना। लेकिन ये फालतू के काम होते क्या, कौन बताएगा? अपना काम को खुद करना है। तो क्या आपके भी इन्हीं में से एक resolution है? लेकिन क्या आपको पता है जैसे जैसे साल बीतता है वैसे वैसे हम अपने रेजोल्यूशंस को कहीं ना कहीं भूल जाते हैं। हमें यह भी याद नहीं रहता कि हमारे इस ईयर का resolution क्या था। और दूर की बात तो छोड़ो, आधे लोग जनवरी में ही भूल जाते हैं, कुछ लोग फरवरी में, और कुछ लोग तो मार्च के आते आते तक भूल ही जाते हैं। तो भूल जाने के बहाने तो हम बनाते हैं, लेकिन स्पष्टीकरण नहीं हो पाता। क्या आपने कभी सोचा है जो आप ये resolution बनाते हैं, क्यों बनाते हैं, क्यों पूरा नहीं हो पाते, क्यों कठिन होता है, क्या प्रॉब्लम क्या आती है? तो जो resolution है वो फेल होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। आप मैं बताने वाली हूं आपको, हो सकता है वीडियो आपको लंबी लगे तो, लेकिन अब हम डिस्कस करने वाले हैं कि ये जो resolution है आपके क्यों फेल होते हैं। और ये ना सिर्फ new year resolution को लेकर, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कोई ना कोई काम की शुरुआत करते होंगे, क्योंकि जरूरी नहीं कि हर किसी को resolution अपनी फर्स्ट जैन से ही बनानी है। कभी भी आप resolution ले सकते हैं, कोई भी डे आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, आप उसी दिन से शुरू कर सकते हैं। तो resolution जो आप लेना है, कई बार होता है कि हमारा जो resolution होता है new year का, हमारा खुद का होता ही नहीं, डिपेंड करता है किसी और पे, सोसाइटी पे जो हमें बताती है। आप थोड़े हेल्दी हैं, आपको डबल एक्सेल आता है, सोसाइटी आपको बताते हैं कि आप हेल्दी हैं, आप मोटे हैं, बेसिकली ये बोला जाता है। हेल्दी वर्ड तो कभी यूज ही नहीं किया जाता, राइट, ये बोला जाता है। और आप उसी को new year resolution बना लेते हैं, इस साल तो मुझे साइज एम तक आना है, ये आपका resolution है। लेकिन जब तक आप दिल से नहीं चाहेंगे अपने लिए, क्या आप उस resolution को पूरा कर पाएंगे? नहीं, क्योंकि ये resolution तो आपने सोसाइटी के प्रेशर में लिया है। ठीक उसी तरीके से हम बात करें तो कई बार आपको ही क्लैरिटी नहीं होती है कि करना क्या है।
आपको कोई बुक पढ़नी है, कौन सी बुक पढ़नी है, किस टाइप की बुक आप पढ़ना चाहते हैं, किस चीज में नहीं, कोई हॉबी क्रिएट करनी है, कौन सी हॉबी, स्किल सीखनी, कौन सी स्किल सीखनी है, कुछ क्लैरिटी नहीं, लेकिन आपने उसको RESOLUTION बना लिया। तीसरा कारण होता है कि हम रियलिस्टिक प्लान पर नहीं चलते हैं। रियलिस्टिक प्लान जैसे कि आप बोलें कि मुझे स्मोकिंग छोड़ देनी है, तो आप ये भी तो बोल सकते हैं कम करूँगा, छोड़, आपको पता आप नहीं छोड़ सकते शायद, लेकिन आप कम तो कर सकते हैं। तो रियलिस्टिक आपको लेने हैं। अब आप ये बोले कि मुझे एक महीने में 30 किलो वजन कम कर देना है, तो ये क्या रियलिस्टिक है? हो भी सकता है एक्सट्रीम कंडीशन पे, लेकिन कुछ ऐसा आप लो जो रियलिस्टिक हो, जो आपको लगे। तो आपका गोल हमेशा स्मार्ट होना चाहिए। अब स्मार्ट का मतलब क्या है? अच्छे अच्छे अक्षरों में लिखूं, अच्छी डायरी लेके उस पर लिखूं, चार्ट बना के घर की दीवार पे टांग दे क्या? तो अच्छा मतलब क्या? स्मार्ट। स्मार्ट का मतलब यहाँ पर वो वाला स्मार्ट नहीं है जो आप समझ रहे हो। स्मार्ट का मतलब है S M A R T, ये पाँच टर्म है। पाँच term, S stands for specific, M यानी कि मेजरेबल होना चाहिए, ए अचीवेबल हो, आर रेलिवेंट हो और टी टाइम बाउंड हो। स्पेसिफिक का मतलब क्या है कि यही हमें वो चुनना है स्पेसिफिक, यानी कि आपका जो भी RESOLUTION है वो एकदम क्लियर होना चाहिए आपकी माइंड में। आपको एक कंक्रीट गोल बनाना है जो कि इंपॉर्टेंट होगा, रादर देन ये कहने से अच्छा कि मुझे वेट लूज करना है। आपका टारगेट तो होगा कितना वेट लूज करना है, कितना आप वेट जो है वेट है वो लूज करना चाहते हैं, कितने टाइम में, तो वो टाइम फ्रेम स्पेसिफिक होना चाहिए। आपको एक महीने में पांच किलो कम करना है, दैट इज स्पेसिफिक. आपको एक महीने का आपने टाइम फ्रेम रखा और वहां पे आपने पांच किलो करना है, ये स्पेसिफिक है। तो जो भी आपका RESOLUTION है वो क्लियर होना चाहिए, स्पेसिफिक होना चाहिए। M stands for measurable. Goal जो है वो मेजरेबल होता है मोस्टली। अब मैं आपसे बोलूं कि आप बोलना चाहते हैं कि अपना वेट आपको लूज करना है एक महीने में पांच किलो, तो आप उसको हर रोज कर सकते हैं, हर रोज आप उसको ट्रैक भी कर सकते हैं, दैट इज मेजरेबल. आपने कोई बुक पढ़ने का RESOLUTION लिया, बुक आप बता सकते हैं कि मैंने आज इतने पेज पढ़े, आज इतने पेज पढ़े, तो दैट इज मेजरेबल. आपको स्मोकिंग छोड़नी है तो उसको भी आप मेजर कर सकते हैं। आप एक दिन में पांच सिगरेट पीते हैं तो अगले दिन आप चार पी रहे हैं, उसको भी आप मेजर कर सकते हैं। तो मेजरेबल होना चाहिए आपका जो भी आपने लिया है RESOLUTION. ए अचीवेबल. अब जैसा मैंने आपको पहले एग्जांपल दिया, जो टारगेट है वो आप ऐसा रखो जो आप अचीव कर पाओ, ऐसी भी चीज नहीं कि जो आप अचीव नहीं कर पाओ। अभी आपके पास इस टाइम पे कोई भी फाइनेंशियल प्लानिंग नहीं है, कोई भी सेविंग नहीं है, और आप बोले कि मुझे मार्च में फ्लैट खरीदना है, वो भी पूरे के पूरी इन्वेस्टमेंट खुद देकर, कैसे आप खरीदेंगे? नहीं हो पाएगा, राइट? तो वो एक ऐसा गोल आपका होना चाहिए जो आप उसको अचीव कर पाए।
इतना बड़ा स्टेप भी ना हो और इतना फास्ट स्टेप भी ना हो जो कि आप अचीव ना कर पाए। गोल जो भी आपका हो उसको आप ब्रेक कीजिए छोटे छोटे टुकड़ों में और वो छोटा छोटा टारगेट्स को आप पूरा करने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट है रेलिवेंट होना चाहिए। अब आपका क्या है कि कोई भी पैशन है आपका, मान लो पैशन है आपका सिंगिंग, आपको सिंगिंग सीखनी है लेकिन कोई और डांसिंग सीख रहा, आपने भी अपना गोल बना लिया डांसिंग, क्या रेलिवेंट है आपके लिए? नहीं, क्योंकि आपका पैशन ही सिंगिंग है, आपको सिंगिंग आती है, आप डांसिंग में नहीं जाना चाहते। ये मैंने कुछ एग्जाम्पल्स दी हैं आप लोगों को। इसके अलावा टी, टी यानी कि टाइम बाउंड, हमेशा टारगेट रखिए। अगर आपको वेट लूज करना है तो एक महीने में पाँच किलो, तो टारगेट है कि एक महीने में पाँच किलो मुझे करना ही है, वन वीक में मुझे वन पॉइंट फाइव के जी तक पहुंचना है, ये हम मुझे करना है, तो टाइम बाउंड होना चाहिए। तो स्मार्ट होना चाहिए, यानी कि स्मार्ट में क्या क्या मैंने बोला, स्पेसिफिक होना चाहिए, मेजरेबल होना चाहिए, अचीवेबल होना चाहिए, रेलिवेंट आपका होना चाहिए और आपका टाइम बाउंड होना चाहिए। तो अब बताइए आप में से कितने लोग हैं जो न्यू ईयर resolution ले रहे हैं और कितने लोग हैं जो वही resolution ले रहे हैं जो कि आप पिछले ना जाने कितने सालों से लेते आ रहे हैं, रिपीट हो रहा है लेकिन एक बार भी आप उसको पूरा नहीं कर पाए। कैसे ऐसे हैं जो बीच में ही छोड़ देते हैं, कैसे ऐसे हैं जो साल के आधा भी फर्स्ट क्वार्टर में ही भूल जाते हैं कि क्या resolution लिया था। तो क्या आप भी उन्हीं में से हैं? तो अब की बार जब भी आप गोल चुने तो ध्यान रखिए वो स्मार्ट होना चाहिए। और मेरे शब्दों में अगर आप बात करें तो आपको जो गोल चुनना है वो क्यों आपके लिए आ, स्मार्ट होना चाहिए, या फिर आपको क्यों ऐसा गोल चूज करना है जो आप पाना चाहते हैं। सबसे जो हम मेन चीज बोलते हैं डिसिप्लिन। मेरे अकॉर्डिंग आपको दो चीजें हैं जो आपको करनी चाहिए। फर्स्ट है कंसिस्टेंसी अपने वर्क में लानी चाहिए। आप कोई भी काम करें, बस आपको ये करना है कि आपको कंसिस्टेंट रहना है, कंसिस्टेंट रहना है उस काम को लेकर और डेडिकेशन के साथ करना है। ये नहीं कि आज आपने बुक रीड करनी शुरू की है, बुक रीड करने का आपने पैशन लिया है, स्टार्ट किया है resolution, आज आपने चार पेज पढ़े, अगले दिन आपने चार पेज पढ़े हैं नहीं हैं, लेकिन आपको हो रही है प्रॉब्लम, आप फील कर रहे हैं बोर, आपका मन नहीं है, तो भी आपने उस टारगेट को पूरा करने के लिए चार पेज एम ए पढ़ दी और आपके दिमाग में एक शब्द तक नहीं आया कि उन चार पेजों का सार क्या था। तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। कंसिस्टेंट हो लेकिन डेडिकेशन के साथ, जो काम आप कर रहे हो उसको पूरा करो, पूरे मन से करो। कंसिस्टेंसी लाने का resolution लो कि कोई भी resolution लो, कोई भी काम करो, आप कंसिस्टेंट रहेंगे। सेकेंडली, आप अपने गोल्स बनाएँगे, गोल सेट करेंगे। गोल ऐसा नहीं कि मुझे एक साल में ये करना है, उस गोल को हमेशा प्लानिंग माँगता है गोल, एक्शन प्लान आपके पास होना चाहिए। आप short term long term goals बना सकते हैं, पाँच साल बाद आप कहाँ होंगे, एक साल में आपको क्या करना है, इस ऐसे आप गोल्स बना सकते हैं। लेकिन इस गोल्स को हमेशा ब्रेक कीजिए। अगर जैसे कि आप बोलेंगे बार बार एक ही एग्जाम्पल मैं ले रही हूँ वेट लॉस का, तो कोई और एग्जाम्पल भी आप ले सकते हो, बुक रीड करने का ही लेना है कि आपको हर महीने एक, आपको साल में बारह बुक पढ़नी है, तो आप कैसे उसको देंगे कि हर महीने में एक बुक आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, इरिस्पेक्टिव ऑफ कितनी पतली है कितनी मोटी है, दैट्स इट. तो जब भी आप गोल्स ले रहे हैं, गोल्स को आप जो है डिवाइड कीजिए, एक्शन प्लान जो है वो आप बनाइए, उसके अकॉर्डिंग आपको जो है करना है। तो कंसिस्टेंट आपको रहना है, आपको गोल्स के साथ साथ एक्शन प्लान भी जो है वो आपको बनाना है, ये आपको करना है। इसके अलावा डेडिकेशन और पॉजिटिविटी भी आपको करनी है। अब बहुत सारे लोगों का ये होता है क्वेश्चन या ये होता है एक्सक्यूज कि हमें टाइम नहीं मिलता, क्या करना है, हमें टाइम नहीं मिलता। स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूँ कॉम्पिटिटिव एग्जाम से तैयारी की, तो बहुत सारी हाउसवाइफ भी होंगी जो बोलती हैं हमें टाइम नहीं मिलता, या फिर आप कोई प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो भी आप बोलते हैं टाइम नहीं मिलता, मुझे आईएएस क्लियर करना है लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है। तो आप कैसे करेंगे? टाइम मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट भी बहुत जरूरी है। और टाइम मैनेजमेंट ऐसा नहीं है कहीं से आपने डेफिनेशन पढ़ ली और आपको आ गया। टाइम मैनेजमेंट एक पूरा प्रोसेस है जिसको आप धीरे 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 प्रैक्टिस करके सीखते हैं। जिसको भी लगता है टाइम नहीं है, आप मुझे बता देना, टाइम मैनेजमेंट पे हम एक और वीडियो आपको लेकर आ सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये वीडियो भी पसंद आनी चाहिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, उसके बेसिस पे मैं इस तरीके के सेशन आप लोगों के लिए लेकर आ सकती हूँ। तो टाइम मैनेजमेंट की हम बात कर रहे हैं, तो अगर आपको कभी भी डाउट होता है कि मेरे पास टाइम नहीं है, कुछ नहीं करना है, एक हफ्ता खुद को आपको ऑब्जर्व करना है, एक एक घंटे में आपने क्या किया है, कितने घंटे आप सोए, कितना आपने खाने में वेस्ट किया, कितना आपने गॉसिप में वेस्ट किया, कितना आपने दोस्तों के साथ वेस्ट किया, कितना आप बाहर घूमने में आपने वेस्ट किया है, कितना आपने सोशल मीडिया पर वेस्ट किया है, ये सारी चीजें। और एक हफ्ते में ही आप देख पाएँगे कि आपका टाइम कहाँ पर वेस्ट हो रहा है और उस डिस्ट्रैक्शंस को आप हटा सकते हैं। That's it. तो I know video थोड़ी लंबी हो गई है, लेकिन आप लोग के लिए मैंने सोचा क्यों ना आप लोग के साथ शेयर करूँ जो ये नया ट्रेंड है resolution का, इस resolution को लेते कैसे है, लेना कैसे है और कैसा गोल आपको सेट करना है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर अभी तक नहीं किया है। अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। साथ ही वीडियो को लाइक, और अगर आपको थोड़ी सी भी इससे मोटिवेशन मिली, थोड़ा सा भी आपको लगा कि हाँ कुछ करना चाहिए, नया resolution के बारे में आपको कुछ भी सीखने को मिला थोड़ी सी भी, तो इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, अपने resolution आप क्या ले रहे हैं या इस वीडियो को देखने के बाद क्या आपने अपना resolution बदला है, तो या आप कैसे हैं, कितने दिनों बाद आप resolution पूरा भी करते हैं या छोड़ देते हैं? अपने विचार आप शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन पे। साथ ही आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram, फेसबुक, Twitter और Telegram पर, वहां पर भी आप अपने विचार साझा कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care. Thank you so much अपना इतना टाइम और पेशेंस देने के लिए। लेकिन आई बेट आपने कुछ ना कुछ नया सीखा होगा।